सब रुगांदा इलाज रेकी स्पर्ष चकितसा अगलांग रेकी देला पाग दो कैंसर अनेक लोग कैंसर दी बिमारी दा इलाज करवाणों देसी अलग लग तराँ दी कैंसर छाती दा कैंसर पेट दा थे जीब दावी करूगी इलाज ली आया सब तरह दे कैंसर लई सब तो पहला हम पूरे स्रीर दा इलाज कीता जन्द है सब तो बाद चो स्थान दा इलाज करना चाहिए जिते रोग है कैंसर जे फोड़े दे रूप चुठिया है अख रोट जिनना वड़ा है तो मेरे अनभव अनुसार तिन हफ़ते है जो गाल जाएगा सिरे मती टकाटा दस दिया जे छाती दा कैंसर पिंड दे रूप चाहिए तो पूरे स्रीर दा इलाज करो इस स्रीर दे अंग विशेष जिवेंगर भाशय अंडाशय पार तो विशेष उपचार दी जरूरत है सब तो बाद च पिंड स्थान चाती उत्ते उपचार कीता जाना चाहिए कई बार में देख्या के बैंगनी लाल रंग दे स्थान हान जो बहुत ये दर्दकार खुंदे हान पर जदो शरीर दे अंग प्राण वायू नालोत प्रोत हो जान दे हन तब पिंड अपने आप गलन लगदा है ते बहुत सारे मामले आंच उप्रेशन दी लोडी नी जिस डॉक्टर ने मेला दी चाती दी कैंसर पेंड दे अप्रेशन लई उन्हों पंच दिन बाद आउन लेकिया सिरीमती टकाटा दस दी है उस शाम नू मेला मेरी हस्पिताल चाही दी कैन लगी के अप्रेशन तो उन्हों बड़ा डर लगदा है मेरे तो सहाय था मंगी मैं मेला बहुत खोश होई ते अपने पती दे नालोना ने शक्ती संचार भी प्रापत केता सिर्मती टकाटा दा केना के चाती दे कैंसर दे मामलेच रोग दा कारण इस्तरी अंगान चोंदा है ते इसले गरबाशया अंडाशया थे उप्चार दे नाल थायरट ग्रंथी ते च चाती दा उप्चार होना अन चाहिद है सदा इस्तरी दे कुप तंगान चोना दी चाती दे कैंसर दा कारण लुक्या हुंद है शिर्मती टकाटा ने कैंसर रोग देक दुज्जे के इस बारे दसय है उस आजमी दी उमर करीब 6 साल दी हुएगी ति आंत कैंसर नाल बुरी अउन्ही दाक्टर ने कि बुगाया मैं सभी जिस निल सारे जणे मिलके लगातर चौवी कंटे उना दे रेकी उपचार कर दे रहे परिवार च चार रेकी व्यक्तियां दे लाज नालूना दी हालत च सुधार होन लगा दर्द भी गाइब हो चुक्या सी जिमे जिमे उना दी हालत विच सुधार होन दा गया उनने अपनी पोक वालते आन देता शुरू च उना नू सादा सूप देता जन दा जिनू मजे नल पी साकदे सी अगले हफ्ते उन मुलाइम पात खान लगे मीने दान्त हुन्दे हुन्दे डॉक्टर ने एकसरे करके वेख्या कैंसर कटन लग पया सी दुझे मीने दे आन्त तक वना दी से चेना सुधार हो गया सी कि उनाने अपनी पती निन क्या के बाग चे जिनने वी रंग ब्रंगे फुल पोदे लगे है जो करीव चाली होनगे सारे कटके सिरी मती टकाटा नू तान वादे तोर ते पचादे हो ये भी बेंती करना के उनानू पोजन वेच मच्छी ते अर्कलेंदी इजाज़त देन उनानू पोजन दी आदत पिछले चाली साल लांतो सी इसली मैं उनानू मच्छी देनाल सिर्फ एक कप अर्कलेंदी इजाज़त देती अगले सथ दिना चोना ने अपना वजन प्रापत कर लिया छे मिन्या चो अपने कामते वापस आगे जदके डॉक्टरा ने होना दा सिर्फ दो हफ्तियां दा जीवन दा सियासी एक एस उस गल्दी याद दिवां दा है जो मेरे टीचर क्या कर दे सन जद तक साहन सानो कोशिश कर दे रहना चाहिदा है सफलता मिल दी है तर रेकी दा तानवाद करना चाहिदा है हड़ियां दा उपचार तुटियां हो यां हड़ियां होते रेकी बहुत ही असर दा एक हों दी है उठीक हो जानी है सिरिमती टकाटा ने दसिया कि जा तक टुटियां हडियां सेट करके उस ओते प्लस्तर ना चड़ाया जाए ता तक रेकी उपचार शुरू नहीं करना चाहिए तो ने तो जरा उपपर मनी पुर्चकर उते इलाज शुरू करना चाहिए जिस नाल तनाव खतम हो सके ते पिट आडेनल उते उपचार करना चाहिए जिस नाल तनाव दुरू कटना चट कादूर हो सके ज़द टुटियां हडियां ते प्लस्तर लग जाए उदे उपपर तो रेकी दिती जाए तो बहुत अच्छा नतीज्या मिल दाए रेकी प्लस्तर लकडी जान रबड उत्तों दी गुजर दी होई अपने निशाने ते पुझ जाएगी सिरिमती टकाटा ने अपने अनभव दस देखया कि उदी एक मित्तर तिलकने फरशते डिख भई उदी बाद दियां हड़ियां तिन था उन्तों तो टूट गईयां उन्हों प्यानक दर्द हो रहा सी दुझे दिन तो मैं उदा इलाज शुरू केता दो दिना बाद उन्हाने कि उन्हों ठीक होन ली कई हफते लाग जानगे उन्हां चौन दी ओने चौन दी कि उई कस्तान ते बैठके अपनी टुटी हड़ियां बारे सोच दी रहे इसलिए कि उन्हों किते सेर ली चले आ जाए मैंनों बहुत हैरानी हो रही सी मैं पुझे किते जाना चानी है उन्हें दसेया कि उन्हों दी योजना अनुसार पहला फिलिपीन्स उथो होंग कॉंग थाइलेंड सिरी लंका होंदे अंतुपारत पुझांगे उन्हों पता ने किनने दिन लगणगे उन्हों रेकी मिल दी रहेगी इस लाली के पासे उन्हों दी बाँ ठीक हो जाएगी ते दुझे पासे उचैर भी कर लाएगी मैं उच्पास सवीकार कर लाएगी सेर बहात अंद आया सैर दे दुरान में उन्हों दी प्लस्तर किती होई बाँ फडी रख दी सी इस तरह उनानों रोजानना रेकी मिल दी से उना सारे स्थाना ते असी कोंभी आई रोजानना उना दा दर्द का ठुंदा गया उनानों अराम भी मिल दा है ते ज़द सी जपान पहुंचे ता सी उनू में दाने वज़ो अपनी बांध एक्सरे टोकियोच कराउन दी मंग की थी जे कराउन दी बांध ठीक हो गई होवेगी ते मैं उत्ती रुक जावांगी ते अपने सिख्या देन वाले परवारा नाल मिलांगी एक्सरे तो पता चलिया के हड़ियां पूरी तरा जुड़ गई यहां ते जो तो पलस्तर हटाया गया तो उनू अपनी बांध ये हाथे लॉंच कोई मुश्किल नहीं हुई ताद में जपानच करीब एक मिने तक रुकी रही ते अपना इनाम आसल कीता किड्नी एक दिन मैंनू एक दूसरे टपू तो बुलाव आया जिते एक व्यक्ती किड्नी दी विमारी नल गंबी रवस्थाच पुझ गया से सिरी मती टकाटा दस्दी है कि अपने काम तो हाथ तो बैठा सी ते अपने परिवार नू हवाई टापू पेज के अपने रिष्टेदारां ते बित्तरा देखा रह रहा से उन्हें बड़ा पुराणा रोग सी ते डॉक्टरा ने भी जवाब दे दता से उन्हें मैंनों सद्दा दिन दे हो एक अउनली क्या कि अथे आके कुछ दिन चुटियां मनाओ ते मेरे उत्ते रेकी उपचार भी करो उपचार शुरू हो गया उधी प्रतिकिर्या भी शुरू होगी जो एक कार आत्मक्स थेती सी कि उधे श्रीर्ने रेकी सवी कार करनी शुरू कार देती से उधे दश्या विच लगातार सुधार हो रहा ही। एक अफते बाद हुदे मित्रा ने मैंनों एक पता होर रोके रेकी शक्ती संचार प्रापत की ता जिसनल सब मिल के उधना दा रेकी उपचार कर सकन। उन्हां दा उपचार हुन्दार या ते कुछ दिना बाद उन्हाने किड्डी रोग तो मुक्ती पाले। बोलापन जे किसे व्यक्ति विच नाडी दी गड़बडी कारण बोलापन है तो उन्हों रेकी ठीक कर सकते हैं। सिरिमती ठकाटा दा कहना है। रेकी उपचार नाले बोलापन दूर हो जान्द है। कारण रेकी नाल सबंदत नाडी प्राण वायू तो उर्जत हो जान्दी है। व्यक्ति नू सुनन लगदा है। सिरिमती ठकाटा दस दिया है कि उन्हों कुल एक मैला आई ते अपने पती दे बोले पाणनू दूर करण दी बेंती किती। गल्लां करण ते पताला चलिया कि व्यक्ति कई साला तो कुछ नहीं सुन सक्या। पर उधी पत्नी नू रेकी होते न विश्वास सी के रेकी दी सहायता चौंदी सी। पती ने सिर्फ पत्नी दी खुशी ले रेकी उपचार सविकार केता। तिन मीने गुजर चुके सी। रेकी उपचार चल दार लगातार चल रहा सी। एक दिन उधी पतनी कमरेज बैटके कपड़े आंदी सिलाई कटाई कर रही सी, उधी पती समाचार पत्तर पढ़ रही सी, अचानक बहुत उतेजत होके खड़े होगे दे बुले, अरे मैं तेरी कैंची चलन दी अवाज सोन साकता, रेकी उपचार कुछ दिन होर चल दा रहा, तो बिलकुल ठीक हो गए, पत्तरी, जद किड्नी दी अंदर जहरी ले विकार युक्त पदारत जमा होन लग दिया है, तब कुछ दिना बाद पुरे पुरे पदारत दी रूप पत्तरी दा रूप लेके सक्त हो जान दिया है, रेकी चे पूरी तरह संभव है, परेदे ले ती रज रखन दी लोड पैन दिया, ती रेकी दा रूजाना एलाज ज़रूरी है, पत्तरी बणन चीक लंबा समा लगदा है, तो उदे निकलन विच वी समा लगएगा, फिर अपरेशन नाणों बेतर होन दिया, पित्ते दी पत्तरी नालवी है प्रतिकिरिया होन दिया, प इसलिए ना ग्रंथिया ले रेकी उप्चार लेया जाए, ती ग्रंथिया नू संतुलित किता जाए, शिरिम बती टकाटा दस्दिया के व्यक्तिनू खुद रेकी शक्ती संचारत होनान चाहिदा, जिस नाल खुद अपना उप्चार कर सके, नाली वदे रे पोजन दी आद चड़नी जाए दिया, ती पोजन तो बाद आइस्क्रीम जा मठ्याई नहीं खाने जाए दिया, इस दे बाद अगला कदम कसरत करन दा है, व्यक्तिनू ठेलना चाहिदा है, कारण ठेलना सब तो वदिया कसरत है, पर ए रोजान ना होना चाहिदा है, कुछ लोगानू कमजो ख मठी, य apparent है सरीमती ट्काठा दा कहना है, कारण दान भऩ है, का इस दे मुटापा धूर करन दे कहीं है, ॉदिर नहीं खुच कहारन होजान नूझ मठी तो भ। कट के ठीक हो गया ते गलेच कोई दाग भी नी पया उना कुल एक औरत आई जिते गलेच आख रोट जिन्नी वो डीग रन थी दी सोच हो गई सी सिर्फ वी देन उपचार तो बाद बिल्कुल ठीक हो गई अनेक लोग कांदा कहना है के मुटापा खान दानी हुंदा है पर सिर हम्मां के तकाटा दस देया के उना नू उना हस्पितालां चाला जान दी छोट सी जिते रोगी उना तो उपचार करोंड लाओ सी तल पहला के इस टेट नस दाओ झाव जिस चरोगी दे जबड मेन कासके बन्द हो गय सी जतों अना दी नर्स ने भुला जिदे पिता नों उक्त टैटनस हो गया सी। डॉक्टरा ने जवाब देता कि होन कुछ नहीं हो सकता। जद मैं उना कुल पुजी तो भी होश सी ते उना दे जबडे कस के बंसा। मैं तुन्नी सोलर प्लैक्सस दे कोल जांच कीती देखिया कि बहुत सखत है। जिवें कोई कार्ड, बोर्ड ऐसली उनूं प्राथमेक चकेत सा देंच बहुत कतना आई सी। मैं उदे पेड़ू दे कोल पुचार कर दी गई थी करीब दो कंटे दे बाद। पेड़ू दे कोल कुछ गर्माहट मैं सोस होई। मेरे हत्थां चुई कमपन होई थी मैं समझ गई के रेकी अपना काम खार रही है। उन्हों होश्च आ गया सी। मैं उदे सेरुते रेकी देती फिर उदे बंद जबड़े आनुए दोना हत्थानाल रेकी देनी शुरू कीती। करीब पंदरा मिंट वाद उन्हें अपना मूं खोले आते पाणी मंगया। उस सेन मैं उदा दो वार उपचार कीता। जाद मैं दूजे देनों दे कुल्पुजी ता मुस्कुरा रहा सी। उन्हें थोड़ा सूप पिता दी हलका खाणा भी ले आसी। काफी तेजी नालो दी हालत विट सुधार होया। सिरिमती टकाटा दसी है कि हरानी जनका अन्भव मैनू पहले टेटनस रोगी दे उपचार वेले होया। सिरिमती टकाटा दसी है कि टीबी दी बिमारी ठीक हो जान दिया इस बंद चौना नो कोई अन्भव मिले हान। एक चूत दी बिमारी हों दे कारण। इस बिमारी दे रोगी अपने परवार ते मित्रा नालो हट के सैनेटेरियम कही साला दो सी। उन्हें अपनी पत्नीनो मेरे पास पेजया जिस नालो दा रेकी उपचार कर सके। अपनी पत्नीनो रेकी शक्ती अनुरोध की था। उदी पतनी अगली रेकी क्लास विच आई जिस नालो अपने पती दा रोजान ना उपचार कर सके थे इस उपचार नाल उदी स्थिती च सुधार होन लगा एक दिनोना ने मैंनू सैनेटेरियम बुला के रेकी शक्ती देन दा और नू रोध कीता मैं आनोनू दस्या के हस्पताल चे रेकी शक्ती देन दी कोई सुविदार नहीं उनना दा कहना सी के रेकी क्लास लगाउन दी लोड नहीं और रोजाना सब कुछ देख देहां के रेकी उपचार दोरानोना दी पतनी स्रीर दे किस-किस अंगुते हतेलियां राक दिये ते रेकी शक्ती मिल जाए तो खुद भी अपना रेकी उपचार कर सकनगे वो चौन्दे सान में सिर्फ चार दिन उत्या के उननू रेकी शक्ती नाल संचारत कर देयां वो दोनों पती पतनी खुशी नाल उपचार कर सकनगे इस दर्मयान मैं नू टीबी देख रोगी बारे पता चलेया, उदी पत्नी मेरे का रदी सेवी का सी, तो रेकी शक्ती प्रापत करना चौन दी सी, जिस नालो अपने टीबी नाल ग्रस्त पती दा उपचार कर सके, सिरफ तिन हफ्तेयां दे रेकी उपचार नाल, उना दी चुटकारा मिल गया, टीबी रोग नाल पीड़ती खोर मैला दा रोग अंतिम चरना दे सी, उदे माता पिता मेरे कुलाये थे, उदा उपचार करन दी बेंती किती, उस मैला दा वया पका हो चुका सी, पर उदी हालत देख दे हुए, उदे माता पिता नू एस समझनी सी आर किती, ति उस सब मिल के उस मैला दे टीबी रोग दा उपचार करन लगे, करीब छे मीनेरे की उपचार नाल, वो बिल्कुल ठेक हो गई, तन दुआ